नमस्कार, JANHIT INDIA में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं मुझ कुमार। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यह है कि Republic TV के संपादक arnab goswami को Mumbai Police ने उनके घर से आज सुबह सुबह उठा लिया, यानी गिरफ्तार कर लिया, वो भी आत्महत्या के लिए उकसाने के मामले में। बताते हैं आपको पूरी खबर। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। जी हां, समाचार एजेंसी पीटीआई के अनुसार पुलिस का कहना है कि arnab goswami को कथित तौर पर तिरपन साल के एक इंटीरियर डिजाइनर की आत्महत्या के मामले में गिरफ्तार किया गया है। इसके साथ ही arnab goswami ने आरोप लगाया है कि Mumbai Police ने उनके साथ, उनकी पत्नी के साथ, उनके बेटे के साथ और सास ससुर के साथ भी हाथापाई की है। Republic TV चैनल के कुछ स्क्रीनशॉट्स सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं, जिनमें पुलिस arnab goswami के घर के अंदर घुसती दिख रही है और झड़प भी हो रही है। चैनल पर चलाए जा रहे एक वीडियो में दिख रहा है कि पुलिस अर्नब को वैन में बैठा रही है। चैनल का दावा है कि अर्नब को उस मामले में गिरफ्तार किया गया है जो पहले ही बंद हो चुका है। Republic TV का कहना है कि Mumbai Police ने उनके संपादक arnab goswami को गिरफ्तार कर लिया है। चैनल के मुताबिक Mumbai Police की एक टीम बुधवार सुबह arnab goswami के घर पहुंची और उन्हें पुलिस वैन में बैठाकर अपने साथ ले गई। यह खबर आने के तुरंत बाद ट्विटर पर हैशटैग arnab goswami सबसे ऊपर ट्रेंड करने लगा। अर्नब की गिरफ्तारी के बाद BJP में खलबली मच चुकी है। सभी नेता लगातार खटाखट ट्वीट किए जा रहे हैं। उनका कहना है कि अर्नब की गिरफ्तारी लोकतंत्र की हत्या है। लेकिन आपको समझना होगा कि क्या अर्नब लोकतंत्र के रक्षक हैं। आप उनका कोई भी कार्यक्रम देखकर ये अंदाजा नहीं लगा सकते कि अर्नब का पत्रकारिता से कहीं दूर दूर तक कोई लेना देना है। सिर्फ और सिर्फ एजेंडा चलाते हैं। अर्नब BJP का एजेंडा चलाते हैं। ठीक उसी तरह से उनकी गिरफ्तारी पर BJP के सारे नेता अर्नब का सपोर्ट करने में लगे हुए हैं। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने इस घटना को इमरजेंसी से जोड़ते हुए इसकी निंदा की और कहा कि मुंबई में प्रेस पत्रकारिता पर जो हमला हुआ है वह निंदनीय है। यह इमरजेंसी की तरह ही महाराष्ट्र सरकार की कार्रवाई है, इसकी हम भर्त्सना करते हैं। साथ ही कंगना रनौत भी इस मामले में कूद पड़ी। उन्होंने कहा कि पप्पू प्रो गुस्सा क्यों आता है, पेंगुइन को गुस्सा क्यों आता है, सोनिया सेना को इतना गुस्सा क्यों आता है। अर्नब सर, उन्हें बोलने की आज़ादी के लिए अपने बाल खींचने दीजिए और मारपीट करने दीजिए, आज़ादी का कर्ज चुकाना है। आपको बता दें कि जब कंगना पर कार्रवाई होती है, पुलिसिया कार्रवाई, तो अर्नब उनका साथ देते हैं और जब अर्नब पर कार्रवाई हुई है तो कंगना खुलकर उनका साथ दे रही हैं। अब आपको बताते हैं कि किस मामले में अर्नब की गिरफ्तारी हुई है। वेबसाइट live लॉ के मुताबिक Mumbai Police ने arnab goswami को आत्महत्या के लिए उकसाने के 2018 के एक मामले में आईपीसी की धारा 306 के तहत गिरफ्तार किया है। Republic TV के मुताबिक ये केस बंद हो चुका था, जिसे दोबारा खोला गया है। हालांकि पुलिस ने अब तक यह नहीं बताया है कि कार्रवाई किस मामले में हुई है, मगर समझा जाता है कि अर्नब की गिरफ्तारी का मामला एक मराठी इंटीरियर डिजाइनर अन्वय नाइक की कथित आत्महत्या से जुड़ा है। मई 2018 में कथित तौर पर आत्महत्या से पहले लिखे एक खत में उन्होंने आरोप लगाया था कि arnab goswami ने रिपब्लिक नेटवर्क के स्टूडियो का इंटीरियर डिजाइन कराने के बाद भुगतान नहीं किया था। इसके साथ ही आपको ये भी बता दें कि इसी साल सितंबर में महाराष्ट्र विधानसभा ने Republic TV के संपादक arnab goswami के खिलाफ विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव दाखिल किया था, जिसे विधानसभा ने स्वीकार भी कर लिया था। इसके बाद कहा जा रहा था कि arnab goswami के खिलाफ सदन जल्द ही कार्रवाई शुरू कर सकता है। महाराष्ट्र विधानसभा में गृह मंत्री अनिल देशमुख ने बताया था कि अन्वय नाइक मामले में arnab goswami की जांच होगी। अनिल देशमुख ने महाराष्ट्र विधानसभा में कहा था कि अन्वय नाइक की पत्नी और बेटी ने मेरे पास आकर arnab goswami की शिकायत की है, इसलिए महाराष्ट्र पुलिस arnab goswami के खिलाफ जांच करेगी। अन्वय नाइक की पत्नी अक्षता नाइक और बेटी प्रज्ञा नाइक की शिकायतों के आधार पर जांच की जाएगी। इससे कुछ दिन पहले महाराष्ट्र के अंदर जस्टिस फॉर अन्वय का हैशटैग भी खूब चला था। इसके साथ ही आपको बता दें कि अर्नब की गिरफ्तारी पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भी ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि कांग्रेस और उसके सहयोगियों ने एक बार फिर लोकतंत्र को शर्मसार किया है। Republic TV और arnab goswami के खिलाफ राज्य की सत्ता का खुला दुरुपयोग, व्यक्तिगत स्वतंत्रता और लोकतंत्र के चौथे स्तंभ पर हमला है। स्वतंत्र प्रेस पर इस तरह के हमले का विरोध करना ही चाहिए और इसका विरोध होगा। इसके साथ ही कानून और न्याय, संचार और इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने arnab goswami की गिरफ्तारी को लेकर महाराष्ट्र सरकार पर कड़े सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा है, कोई असहमत हो सकता है, बहस कर सकता है और सवाल भी पूछ सकता है। हालांकि arnab goswami के कद के पत्रकार को पुलिस पावर का दुरुपयोग करते हुए गिरफ्तार करना, क्योंकि वो सवाल पूछ रहे थे, ये ऐसी घटना है जिसकी हम सभी को निंदा करनी चाहिए। इसके साथ ही पीयूष गोयल ने भी ट्वीट कर अर्नब का समर्थन किया है और उन्होंने कहा है कि Mumbai Police की ये कार्रवाई ठीक नहीं है। लेकिन ये सभी नेता ये नहीं बता रहे कि arnab goswami जब देश को बांटने की बात करते हैं, समाज को बांटने की बात करते हैं, अपने हर कार्यक्रम में ऐसी भाषा का प्रयोग करते हैं जो पत्रकारिता की किसी डिक्शनरी में नहीं लिखी जाती, फिर भी ये लोग उनका समर्थन क्यों कर रहे हैं? आप देखते होंगे कि आए दिन हर एक कार्यक्रम में arnab goswami सिर्फ उसी मुद्दे पर बात करते हैं जिसको समाज की कोई ज़रूरत नहीं। एक काल्पनिक दुश्मन दिखाकर लोगों को डराना, हिंदू और मुसलमानों के बीच अलगाव पैदा करना, लोगों में मतभेद पैदा करना, यही है arnab goswami की पत्रकारिता। और जिस तरह से arnab goswami खुलकर BJP के नेताओं की और BJP के लोगों की, BJP का एजेंडा चलाते हैं, उसी तरह से BJP के सारे नेता भी arnab goswami के लिए समर्थन दे रहे हैं। arnab goswami को लेकर आपकी क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।